हेलो मोड़ा मोड़ा आप सभी का स्वागत है मेरे कुकिंग चैनल पर। बारिश के इतने ठंडे मौसम में अगर आपको गर्मा गर्म और करारे भजिए खाने मिल जाए तो दिल तो गार्डन गार्डन हो ही जाएगा। वैसे एक सच्ची बात बताएं, बारिश तो बस बहाना है, असलियत तो सभी को पक-, पकोड़े जो खाना है। यहाँ पर मैंने चार कांदे लिए हैं। kanda bhaji के लिए कांदा काटने का एक स्पेशल और आसान तरीका होता है जिसे आपको हर कोई नहीं बताएगा। यहाँ पर मैं एक कांदे को दो भाग में कट कर रहा हूँ। इसके बाद में जो कांदे का बीच का पार्ट है उसे निकाल देना है। दोनों साइड के कांदे का बीच का भाग निकाल देना है। इससे क्या होगा, काटने के बाद आपके जो कांदे हैं वो लच्छेदार होंगे, एकदम सेपरेट हो जाएगी। उससे आपकी भजी भी एकदम मस्त बनेगी। हमें कांदे को ना ही ज़्यादा पतला काटना है और ना ही ज़्यादा मोटा। अगर आप पतला काटोगे तो भजी फ्राई करते टाइम पे जल जाएंगे और अगर ज़्यादा काटोगे तो भजी अंदर से पकेगी नहीं। इसी तरीके से सभी चार चारों कांदे को काट देना है। यहाँ पर मैंने एक कांच का बाउल लिया है, कौन सा भी वेसल ले सकते हो। अभी इसमें चार बड़े कटे हुए कांदे डालेंगे। मैं दो से तीन जन के लिए भजिया बना रहा हूँ। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप ज़्यादा कांदे ले सकते हो। अभी हल्के हाथों से आपको प्याज को मसलना है ताकि प्याज के पूरे लच्छे निकल जाए और आपके कांदे एकदम सेपरेट सेपरेट हो जाए। अच्छे से आपको मसलना है, तभी आपकी kanda bhajiya एकदम करारी और कुरकुरे बनेगी। नहीं तो आपकी प्याज की भजी करारी नहीं बनेगी अगर आपके प्याज के टुकड़े एकदम सेपरेट सेपरेट और लच्छेदार ना हो तो। अब इसमें फटाफट तीन से चार बारीक कटी हुई मिर्ची डालेंगे, एक छोटा सा कटा हुआ अदरक एकदम बारीक कटा हुआ, एकदम फ्रेश बारीक कटा हुआ धनिया। ये मेरा special ingredient half lemon juice पूरा स्क्वीज़ करके डालेंगे। अभी इसमें हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून काला नमक, one and half teaspoon red chilli powder, one fourth teaspoon हल्दी powder, half teaspoon chaat masala powder. अब इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो हमने जो भी मसाले डाले हैं वो कांदे के साथ एकदम मिक्स हो जाए और सभी का टेस्ट आए अच्छी तरीके से। सभी मसाले अच्छी तरीके से मिक्स होने के बाद में यहाँ पर मैंने एक कप बेसन ले लिया है। पहले हाफ कप बेसन डालेंगे। बेसन हमेशा छान कर यूज़ करें ताकि उसमें गठलियाँ ना रहे। अब इसे हल्के हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स करना है हमें। हमें आटा नहीं गूंदना है, बस अच्छी तरीके से मिक्स करना है इसे ताकि सब बेसन अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। अब इसमें दो टेबलस्पून जितना मैं पानी डाल रहा हूँ ताकि हमारा बेसन अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए।
और जो हमारा बसा हुआ बेसन था वो भी डाल दिया है। अभी सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। जैसे मैंने कहा था, बस इसे मिक्स करना है हल्के हाथों से, आटा गूंदना नहीं है, वरना आपके भजिए एकदम करारे नहीं बनेंगे। मुझे थोड़ा जाड़ा टाइप लग रहा है तो इसमें मैं एक टेबल स्पून जितना पानी और डालूँगा और अच्छी तरीके से मिक्स करना है। ये हमारा मिक्स हो चुका है। अब इसे एक से दो मिनट रेस्ट करने के लिए रख दे। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले लिया है, इसमें हम तेल डालकर गरम करेंगे भजिए फ्राई करने के लिए। तेल हमारा गर्म हो चुका है, अभी इसमें हम भजिए डालेंगे फ्राई करने के लिए। थोड़े थोड़े करके डालना है, एक साथ ही पूरा नहीं डालना है। और गैस को हमेशा मीडियम या मीडियम टू हाई पे रखें, तभी हमारे भजिए एकदम करारे बनेंगे। अगर एकदम फास्ट रखोगे तो आपके जो साइड के भजिए वो एकदम जल्दी फ्राई होके ब्राउन हो जाएंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम भजिए बना रहे हो तो आप चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे मैं सात से आठ पीस डाल दिए, ज़्यादा कढ़ाई में नहीं भरने हैं। अब इसे एक मिनट के लिए आराम से फ्राई होने दे बिना हाथ लगाए। एक मिनट हमारा हो चुका है। अब इसे हल्के से घुमाएंगे, मिक्स करेंगे। एक साइड से हमारे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं तो इसे पलट देंगे। दूसरे साइड से भी एक मिनट तक आराम से फ्राई करना है इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। हमें भजिया को दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। पकौड़े हमारे दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं तो अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। अभी इसे हम निकालेंगे। यहाँ पर मैं भजिया को चम्मच से निकाल कर जारे में डाल रहा हूँ ताकि जो भी एक्सेस ऑयल है वो पूरा निकल जाए, भजिए से पूरा निकल जाए। देख सकते हो हमारे भजिए एकदम करारे लग रहे हैं। अब इसे हम टिश्यू पेपर पे निकाल देंगे। देख सकते हो भजिए हमारे कितने अच्छे लग रहे हैं, एकदम कुरकुरे। हमने ना इसमें कोई राइस फ्लावर, कॉर्नफ्लावर डाला है। भजिए का एक बैच हमारा फ्राई हो चुका है। इसी तरीके से दूसरे बैच को भी फ्राई करेंगे। याद रखें गैस को एकदम मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही फ्राई करें, वरना आपके भजिए करारे नहीं बनेंगे। अगर आप फास्ट गैस पर फ्राई करोगे तो कुछ टाइम के लिए क्रिस्पी हो गए और वो जल्दी नरम हो जाएंगे। इसे भी दोनों साइड से अच्छी तरीके से पकाना है जब तक कि गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। हमारे भजिए फ्राई हो चुके हैं, देख सकते हैं एकदम गोल्डन ब्राउन कलर आया है। इसे भी हम छन्नी में निकाल देंगे ताकि जो भी एक्सेस ऑयल है वो निकल जाए पूरा। देख सकते हो हमारे भजिए कितने करारे लग रहे हैं।
इसे भी हम टिश्यू पेपर पे डाल देंगे। हमारे सभी भजिए फ्राई होकर रेडी है। जो घर पे सामान है उसी से बनाया है, कोई भी कुछ बाहर की चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं है। देख सकते हो कितने करारे बने, एकदम सिंपल रेसिपी है। अगर आपको भी मेरी तरह भजिए के साथ मिर्ची खाना पसंद है तो मिर्ची में चीरा लगा के इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर दे। इस तरीके से गरम तेल में मिर्ची को फ्राई कर दे और सर्व करते टाइम पे इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाल दे, बहुत ही अच्छा लगता है। हमारे कांदे भजिए बन के तैयार है। आप कौन सी भी चटनी के साथ इसे खा सकते हो। अगर आप सभी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care, bye bye, sayonara.